बढ़िया जिंदगी जीने के लिए वड़ों के चड़ों में पढ़ाम करते हुए आसिरवाद लेते रहे हैं। अच्छी बहू वही हैं जो सबसे पहले भोर में जागती हैं तो दर्ती माता को पढ़ाम करती हैं। रात्री का पहना हुआ वस्त्र कभी रच्छी में पहन करके न घुष्छा, प्रवेश मत करना। रात्री में पहना हुआ अवस्त्र बहुत अफवित्र होता है। परसोही भगवान का दिवे मंदिर है, वहां सुचता और प्रश्णता के साथ, सुधधता के साथ प्रवेस कीजिए, परसोही में जब प्रवेस करो तो उसकी चौकट को प्रणाम करें, चौकट तो होती नहीं है, देहली टाइप की तो होती ही है, उसे माँ अन प्रुणा को बंदन प्रणाम कहा जाता है, आपके घर में कभी भी बरकत में कमी नहीं आएगी, प्रसन्न होते हुए अत प्रश्णता के साथ, एक बार जेकरा लगाईए, बुलिबांके, बिहान, इनान, जेहान, और अपनी सासु माँ को प्रणाम, इन तीन माताओं को तुम प्रणाम करती रहोगी, तुमारे बेटे इतनी तरक्की करेंगे, इतनी तरक्की कि उनकी जनम पत्रियां दिखाने की जरूत नहीं पड़ेगे, आनन रहोगा, इनका आशिरवाद नित लेते रहिए, जो चीज़ें हमारे पास नहीं हैं, जो इनके आशिरवाद में हैं, हम लोगों के, जो भी पूजा पाट किया जावे और हिर्दय से कहीं, किसी को भगवान को प्रात्ना करके कहें, कि इनका कल्यान कर देना, कोई कल्यान सब्द वहीं लागू होगा, जहां जन घरों में बुजरगों का असिरवाद, ब्रद्धों का असिरवाद मिलता रहता है, और यहें विडम्मना हैं, सादूों को खूब माना जाता है, उनके चंड छुए जाते हैं, उन्हें बड़ी अच्छी चीज़ें खिलाई जाती हैं, लेकिन घर में बुड़ा और बुड़िया के लिए सूखे फुलके भी नहीं है, हमें काजू पिस्ता खिलाने से कुछ भी नहीं होगा, घर में उन ब्रद्धों का आदर करें, मान करें, उनका सम्मान करें, उन्हें तीर्थ यात्रा कराएं, इसमें कल्यान का साधन चिपा हुआ है, और इस धर्ती की बहुएं इतनी बड़ भागियें भाग साल नहीं हुआ है, जिनें अपनी सासु मा के संग रहने का सोभाग प्रत हुआ है, इन से कभी अलग मत हो ना, संपूर्ण तीर्थों का दर्सन हो जाता है, सुवए जब आप अपने कमरे में से ना दोके निकलती हो ना, ये बुड़ी तुमारी सासु मा उस समय मंदर में कुछ न कुछ कुटर मुटर करती हुई दीखती है सुवए, बहु अपने कमरे में से बाहर निकल रही है, और उसकी सासु मा उस समय पूजा में बैठी है उस समय आप उसे प्रणाम कर लेते हैं धर्ती के सभी देवता राजी हो जाते हैं आपके प्रणाम से यह नहीं है कि तुम अपने कमरे में से निकले और चाय बनाने के लिए घुस गए मा को सासु ससर को बनना आठकल तो बहुएं बिलकुल घरों में भी माहुल बिलकुल बेटी जैसा ही देखने को मिलता है जो पोसाख आप अपने पीर में पहनती है वो याजकल ससराल में पहनती है अब कुछ ऐसा तो है नहीं कि कुछ कुछ अलग सा लगता है ठीक है बढ़िया है युकी हिसाब से माता पिता सास ससर की उम्र वो माता पिता और ये सास ससर इनकी दसो साल उमर और ज़्यादा बढ़ जाएगी जिस घर में बहुएं इनको तरशित नहीं करती परिशान नहीं करती इन से कभी इनके बेटे को अलग मत करना कभी कभी बेटा फूट फूट के रोता है वो मम्मी पापा से अलग नहीं होना चाहता बुरा मत मानिये मेरी बेहने अपने आदमी को लेके अलग हो जाती है और ये उन देवियों का बहुत बड़ा दुरभाग्य होता है पुर्णियों में छीनता होती है